आपने अखबार में एक बात पढ़ी होगी कि बैंक्स का जो NPA है वो काफी ज्यादा बढ़ रहा है, stress asset, non performing asset. मतलब कि बैंक्स ने जो अलग-अलग बिजनेसमैन और लोगों को लोन दिए हुए हैं और वो लोग अब वापस लोन नहीं चुका पा रहे हैं, तो बैंक्स को उसमें काफी ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है। मतलब कि बैंक्स का जो स्ट्रेस एसेट है, बैंक्स की जो बैलेंस शीट है वो काफी ज्यादा खराब हो रही है। उसको सुधारने के लिए सरकार ने over the period of time कई सारे कदम उठाए, जैसे कि insolvency bankruptcy code, debt recovery tribunal, asset reconstruction companies, SARFAESI act 2002, S four A resolution structure. कई सारे कदम सरकार ने पिछले 2-3 दशकों में उठाए, लेकिन कोई भी इतना ज्यादा कारगर साबित नहीं हुआ। तो अब फाइनली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार और वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने डिसाइड करा है कि हम एक Bad Bank बनाने वाले हैं। बेसिकली ये जो Bad Bank का प्रस्ताव है ये इकोनॉमिक सर्वे में कुछ साल पहले डाला गया था, उस टाइम पे इसके ऊपर बात चालू थी, लेकिन अब फाइनली, अ, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बोला कि हम ये जो Bad Bank है इसकी स्थापना करेंगे। बजट में भी इसके बारे में अनाउंसमेंट करी गई थी। अब इसकी डिटेल्स लॉन्च हो चुकी हैं, आ चुकी हैं मीडिया डोमेन में। क्या है इसकी डिटेल्स, किस तरीके से काम करेगा, हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या प्री मेंस इंटरव्यू के एस्पेक्ट्स हैं, सब कवर करूंगा इस पर्टिकुलर वीडियो में। Presented by me Mudit Gupta. Unacademy में सब्सक्राइब करने के लिए user referral code Mudit Gupta 10% discount के लिए। आज 17 सितंबर है और आज आखिरी दिन है जब आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा 20% का। उसके बाद डिस्काउंट आपको सिर्फ 10% मिलेगा। सो Unacademy में सब्सक्राइब करना है और अक्टूबर के महीने से प्राइस हाइक होने वाला है अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन का। सितंबर के महीने में ही आपको सब्सक्राइब करना है, अदरवाइज प्राइस हाइक हो जाएगा। अनअकैडमी के 15 सितंबर से ऑलरेडी बैचेस शुरू हो चुके हैं, 22 सितंबर से नए बैचेस आ रहे हैं, एक साल दो साल के 2022 और 23 के लिए। English हिंदी Bilingual में बैचेस होंगे। अनअकैडमी के top educators pre mains interview के पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा सिलेबस कवर करने वाले हैं। संडे को सुबह 11 बजे, हर संडे सुबह 11 बजे हमारा गेमिफाइड वर्जन होता है Unacademy Combat, जहां पे एक घंटे का टेस्ट होगा और 56 क्वेश्चंस होंगे जो अनअकैडमी के टॉप एजुकेटर सेट करते हैं। वो अगर आप अटेम्प्ट करते हो और आपकी रैंक अच्छी आती है तो अनअकैडमी की साइड से आपको उसमें स्कॉलरशिप मिलेगी। हमारे नोट्स हिंदी English दोनों ही लैंग्वेजेस में 20 बुकलेट्स अवेलेबल हैं। सो अनअकैडमी में सब्सक्राइब करिए and, uh, get the best guidance by all the mentors at Unacademy, live and exclusive. So do subscribe to Unacademy using the referral code Mudit Gupta. Let's crack it. So सबसे पहले समझने की कोशिश करते हैं कि एक्चुअल में जो सरकार ने मॉडल प्रपोज करा है वो किस तरीके से दिखता है। उसके बाद आएंगे स्लाइड्स पे, पहले मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूं। मान लीजिए ये एक व्यक्ति है, इसने बैंक से लोन लिया हुआ है 100 रुपए का, राइट। हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेते हैं कि इस व्यक्ति ने बैंक से 100 रुपए का लोन लिया, अब ये वापस लौटा नहीं रहा। अब अगर ये लोन वापस नहीं लौटा रहा तो ये जो पर्टिकुलर लोन है इसको हम Economy की भाषा में क्या बोलेंगे कि ये जो है स्ट्रेस्ड लोन हो गया, ये जो है बैंक का स्ट्रेस एसेट हो गया, या फिर ये जो है एक नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गया, मतलब कि NPA हो गया। तो अब बैंक को ये 100 रुपए रिकवर करने हैं, बैंक को ये 100 रुपए रिकवर करने हैं, ऑब्वियस सी बात है।
भारत सरकार ने क्या करा, सपोज करिए ये लोन इस व्यक्ति ने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लिया था, ठीक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से सौ रुपए का लोन लिया, इस व्यक्ति ने अब ये लोन लौटाया नहीं, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ये कह रहा है कि यार मेरे तो स्ट्रेस एसेट बढ़ गए, मेरे तो जो NPAs हैं वो इंक्रीज हो गए, ये सौ रुपए मेरे फंस गए, निकलवा के दो मेरे को कोई। निर्मला सीतारमन जी ने बोला कि ठीक है मैं अभी Bad Bank बना देती हूँ, वो निकलवाएगा। मैंने पूछा कैसे काम करेगा वो, तो उन्होंने मेरे को एक स्ट्रक्चर बताया। उन्होंने बोला कि यहां पे एक कंपनी बना देते हैं जिसका नाम है National Asset Reconstruction Company Limited. आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे स्लाइड्स में सब कुछ मेंशन्ड है। डायग्राम बना के थोड़ा इजीली एक्सप्लेन होता है, इसलिए मैं यहाँ पे डायग्राम बना रहा हूं, आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। इसके बाद वाली स्लाइड में सब कुछ मेंशन्ड है, आप पेन कॉपी छोड़ के सिर्फ यहां पे फोकस करके सुनिए। कॉन्सेप्ट समझ आ गया तो आपको कुछ और करने की जरूरत ही नहीं है। आप पूरा फोकस सिर्फ इस कॉन्सेप्ट पर रखिए अभी के लिए, right. National Asset Reconstruction Company Limited, Nirmala Sitharaman ने बोला कि ऐसी एक कंपनी बना देते हैं, ठीक है। हमने देखा कि एसबीआई के पास अभी की तारीख में जो एनपीए है वो सौ रुपए का है। सौ रुपए का इस आदमी को लोन दिया था, इस आदमी ने वो लोन लौटाया नहीं, तो एसबीआई का नॉन परफॉर्मिंग एसेट सौ रुपए का हो गया। निर्मला सीतारमन ने बोला कि एक कंपनी बनाते हैं NARCL, National Asset Reconstruction Company Limited, और ये कंपनी क्या करेगी, ये company State Bank of India से इस लोन को खरीद लेगी। मतलब कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है इस लोन को National Asset Reconstruction Company Limited को ट्रांसफर कर देगा। सर एक बात बताओ, अगर ये State Bank of India National Asset Reconstruction Company को लोन ट्रांसफर कर देगा तो पलटे में ये स्टेट बैंक को कुछ मिलेगा? हाँ मिलेगा। जो सरकार ने इसका स्ट्रक्चर बताया है उसके तहत ये कंपनी सौ रुपए में से पंद्रह रुपए कैश में देगी। मतलब कि अगर सौ रुपए का स्ट्रेस एसेट खरीद रही है, एनएआरसीएल जो है National Asset Reconstruction Company Limited, अगर सौ रुपए का लोन खरीद रही है, सौ रुपए का स्ट्रेस एसेट खरीद रही है, सौ रुपए का एनपीए खरीद रही है, तो उसमें से पंद्रह रुपए इनको कैश में देने पड़ेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को। बचे हुए एट्टी फाइव रुपीज, बचे हुए एट्टी फाइव रुपीज के लिए ये एक रिसिप्ट दे देंगे, ये एक पर्ची पे लिख के दे देंगे कि सर देखो अभी हमने आपको पंद्रह रुपए दे दिए हैं, बचे हुए एट्टी फाइव रुपीज हम आपको थोड़े टाइम बाद देंगे। मतलब कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का ये जो एनपीए है सौ रुपए का, इसका पैसा इन्हें इमीडिएटली नहीं मिलेगा, इसमें सिर्फ पंद्रह परसेंट पैसा, सिर्फ पंद्रह रुपए इमीडिएटली मिलेंगे। बचे हुए एट्टी फाइव रुपीज एनएआरसीएल एक कागज पे लिख के दे देगा कि हाँ मैंने अभी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के एट्टी फाइव रुपीज देने हैं, ठीक है।
सवाल उठता है अब इसके आगे क्या होगा। ये पहला स्टेप तो हमने देख लिया कि NARCL जो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास गया, लोन खरीदा, सौ रुपए का लोन था, उसमें से पंद्रह परसेंट पैसा कैश में दे दिया, हाथ के हाथ ही किलो एडवांस लो, पंद्रह परसेंट कैश, बचा हुआ एट्टी फाइव रुपीज। इन्होंने बोला अभी वेट करो, मैं आपको कागज पे एक पर्ची बना के दे देता हूं कि हाँ मैंने आपके एट्टी फाइव रुपीज अभी और देने हैं, एक रिसिप्ट दे दी। ठीक है, अब इसके आगे क्या होगा समझो ध्यान से। यहां पे एक कंपनी और बनाई जाएगी जिसका नाम है India Debt Resolution Company Limited. India Debt Resolution Company Limited, IDRCL। ये जो IDRCL है इसका मेजर काम होगा इससे पैसा रिकवर करना, सौ रुपए इससे रिकवर करना, इससे सौ रुपए रिकवर करना और फिर ये पैसा NARCL को ट्रांसफर करना, सिर्फ इतना काम है। तो देखो एक लोन में दो एंटिटीज इन्वॉल्व होती हैं, एक बैंक और एक जिसने लोन लिया है वो। बैंक के साथ इंटरेक्शन करेगा NARCL, National Asset Reconstruction Company Limited, और कस्टमर के साथ इंटरेक्ट करेगा India Debt Resolution Company Limited. इन दोनों को कलेक्टिवली, इन दोनों को मिला के कलेक्टिवली Bad Bank बोला गया है। तो अब से आप एक चीज ध्यान रखेंगे सर कि जो Bad Bank है वो किसी एक कंपनी का नाम नहीं है, बल्कि दो कंपनीज को कंबाइन करके भारत सरकार ने दो कंपनीज को कंबाइन करके एक सिंगल एंटिटी बनाई है जिसका नाम है Bad Bank. तो जब भी आपके दिमाग में एग्जाम में Bad Bank पूछा जाए, आपके दिमाग में दो बॉडीज आने चाहिए, NARCL, National Asset Reconstruction Company Limited, और India Debt Resolution Company Limited. NARCL जो है वो बैंक से बैड लोन खरीदेगा और IDRCL जो है वो कस्टमर से पैसा रिकवर करने की कोशिश करेगा। अब यहां पे भारत सरकार का क्या रोल है वो देखिए ध्यान से। यह है अपनी फाइनेंस मिनिस्ट्री। यहां पे फाइनेंस मिनिस्ट्री क्या कर रही है, मैंने आपको बोला कि NARCL जो है 85 रुपीस की गारंटी देगा स्टेट बैंक को कि सर 85 रुपीस आने वाले टाइम में मैं आपके लौटा दूंगा। NARCL 85 रुपीस तब लौटाएगा जब IDRCL रिकवरी कर लेगा। जब IDRCL कस्टमर से रिकवरी कर लेगा तब NARCL 85 रुपीस लौटाएगा। अब ये मानो आप कि IDRCL फेल हो गया और वो सिर्फ पचास रुपए रिकवर कर पाया, IDRCL फेल हो गया, वो पूरे सौ रुपए रिकवर नहीं कर पाया, वो सिर्फ और सिर्फ फिफ्टी रुपीज रिकवर कर पाया।
तो अब क्या होगा, ये जो आईडीआरसीएल है ये पचास रुपए ट्रांसफर करेगा एनएआरसीएल को, और एनएआरसीएल जो है वो पचास रुपए ट्रांसफर करेगा स्टेट बैंक को। सर समझ नहीं आया, पंद्रह रुपए कैश में दे दिए, ठीक है, देने थे टोटल सौ रुपए, एट्टी फाइव रुपीज का बाद का वादा किया था, उसमें से पचास रुपए रिकवर करके दे दिए, तो बचे हुए पैंतीस रुपए कहाँ हैं? Where is the remaining amount? बचे हुए पैंतीस रुपए कहाँ हैं? फाइनेंस मिनिस्ट्री ने बोला कि ऐसे केसेस में जहां पे एनएआरसीएल अपना वादा पूरा नहीं कर पा रहा, जहां पे आईडीआरसीएल पूरी रिकवरी नहीं कर पा रहा, जहां पे कुछ बैलेंस अमाउंट बचता है, जहां पे एनएआरसीएल ने वादा तो कुछ किया था लेकिन उस वादे को पूरा नहीं कर पाया, उस केस में हम पिक्चर में आएंगे और बचे हुए पैंतीस रुपए आपको दे देंगे। तो पूरी साइकिल क्या बनती है कि ये जो एनएआरसीएल है ये सबसे पहले लोन खरीदेगा स्टेट बैंक से और पंद्रह परसेंट पैसा सीधा सीधा कैश में दे देगा, बचे हुए पैसे का वादा करेगा। अब आईडीआरसीएल जो है वो मैक्सिमम पैसा रिकवर करने की कोशिश करेगा। अगर पूरा पैसा रिकवर हो गया तो तो अच्छी बात है, एनएआरसीएल जो है वो पैसा लेके वादे के मुताबिक स्टेट बैंक को दे देगा। लेकिन अगर कहीं पे पैसा पूरा रिकवर नहीं हो पाया, जैसे कि इस एग्जाम्पल में मैंने आपको दिखाया स्क्रीन पे, अगर कहीं पे वादा पूरा नहीं हो पाया तो वहां पे सरकार ने बोला कि हम बीच में आएंगे और बचा हुआ पैसा हम अपनी जेब से देंगे। यह है Bad Bank का कॉन्सेप्ट, जहां पे सरकार जो है वो Bad Bank को सपोर्ट कर रही है। मतलब कि इन केस Bad Bank अपना वादा पूरा नहीं कर पा रहा तो सरकार बीच में आके बचा हुआ पैसा जो है वो बैंक को देगी और बैंक्स की बैलेंस शीट को इंप्रूव करने की कोशिश करेगी। इस तरीके से पूरी साइकिल काम करेगी। यहां पे निर्मला सीतारमन ने बोला कि हमारे पास टोटल तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए हैं, मतलब कि ये जो वादे पूरे करने हैं, ये जो बचा हुआ पैसा देना है, ये हम सिर्फ तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए तक ही दे सकते हैं, इसके आगे नहीं देंगे। मतलब कि निर्मला सीतारमन ने बोला एट मैक्स जो हम ये वादे पूरे करेंगे ये सिर्फ और सिर्फ तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए तक के करेंगे, इसके आगे के हम वादे पूरे नहीं करने वाले। यह है मैक्सिमम अमाउंट जो भारत सरकार इस पूरे प्रोजेक्ट पे खर्च करने वाला है। भारत सरकार ने बोला कि पंद्रह रुपए तो आप कैश दे रहे हो, उसके अलावा एट्टी फाइव रुपीज का आपका वादा है, जितना आईडीआरसीएल रिकवर कर पाए ठीक, बचा हुआ बैलेंस हम देंगे, लेकिन कब तक देंगे? जब तक तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए हमारे खर्च नहीं हो रहा थे। एक बार हमने तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए दे दिए, उसके बाद हम और ज्यादा भरपाई नहीं करेंगे आपके वादे की। तो भारत सरकार ने जो मैक्सिमम गारंटी दी है वो तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए की दी है कि सर देखो आप कोशिश करो ज्यादा से ज्यादा रिकवर करने की, अगर आप रिकवर नहीं कर पाते हम बैठे हैं, लेकिन हम भी एक लिमिट तक ही पैसा दे सकते हैं, वरना हमारा भी फिस्कल डेफिसिट आगे इंक्रीज हो जाएगा और हम एट मैक्स तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए तक ये पैसा आपको दे सकते हैं, उसके आगे ये पैसा हम आपको नहीं देंगे। ठीक है, सवाल ये उठता है कि सर ये जो वादे का बचा हुआ पैसा है ये तो फाइनेंस मिनिस्ट्री दे रही है अप टू थर्टी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड करोड़ कि मतलब क्यूमुलेटिवली सारी भरपाई को मिला के फाइनेंस मिनिस्ट्री टोटल भरपाई तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए की करेगी, इसके ऊपर की नहीं करेगी। लेकिन सर एक बात बताओ, ये जो पंद्रह रुपए कैश का देना है एनएआरसीएल को, ये कहां से आएगा? बेसिकली ये जो एनएआरसीएल है इसमें जो हमारे बैंक्स हैं, particularly public sector banks plus private banks, ICICI, State Bank, Punjab National Bank etcetera, इनकी इस कंपनी में इक्यावन परसेंट ओनरशिप है। अप्रॉक्सीमेटली इन बैंक्स ने छह हजार करोड़ रुपए दिए हैं एनएआरसीएल को। ऐसा मीडिया रिपोर्ट करती है कि ये जो बैंक्स हैं इनकी इक्यावन परसेंट ओनरशिप है एनएआरसीएल में और इन्होंने छह हजार करोड़ रुपए दिए हैं एनएआरसीएल को कि आप ये जो पंद्रह परसेंट आपको इनिशियली कैश देना है, ये जो इनिशियली आपको पंद्रह परसेंट कैश देना है, ये आप इस छह हजार करोड़ रुपए में से देना। तो अब पूरी पिक्चर क्या निकल के आती है कि एनएआरसीएल करके एक बॉडी बनाई और उसको बैंक्स पैसा दे रहे हैं, बैंक्स की ओनरशिप है उसमें। अब क्या होगा, ये पैसा यूज करके पंद्रह परसेंट अपफ्रंट कैश दे दिया जाएगा, बचे हुए की गारंटी दे दी जाएगी, वादा कर दिया जाएगा। आईडीआरसीएल जो है वो रिकवरी करने की कोशिश करेगा और जितनी रिकवरी होगी उससे वो वादा पूरा करेगा। जो बचा हुआ पैसा है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री देगी और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने यह बोला कि मैं एट मैक्स तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए दूंगा, इसके ऊपर मैं एक रुपया भी नहीं दूंगा। यह है पूरा का पूरा Bad Bank का कॉन्सेप्ट। अभी इसमें और भी बहुत सारी छोटी छोटी बातें हैं जो मैं बताने वाला हूं, लेकिन जो ब्रॉड कॉन्सेप्ट है वो ये है। इसके अलावा कोई और ब्रॉड कॉन्सेप्ट नहीं बनता यहाँ पे। अब मैं आपको बताऊंगा और ज्यादा बारीकियां मेंस इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से और किस तरीके से हमारे को बैंकिंग समझना है यहाँ पे। चलते हैं आगे। तो यहां पे आप एक चीज ध्यान रखेंगे कि ये जो एनएआरसीएल है, National Asset Reconstruction Company Limited, इनको पांच साल दिए गए हैं कि पांच साल के अंदर अंदर जितने भी हमारे NPAs हैं उनको आप रिजॉल्व करोगे।
निर्मला सीतारमन ने यह टारगेट दिया कि पांच साल के अंदर अंदर ये जो एनएआरसीएल है ये अप्रॉक्सीमेटली दो लाख करोड़ रुपए के लोन्स को रिजॉल्व करेगी, दो लाख करोड़ रुपए के बैड लोन्स को रिजॉल्व करेगी। मतलब कि इधर ये जो टोटल लोन्स खरीदने वाली है, ये जो टोटल लोन्स खरीदने वाली है अलग अलग बैंक से, इसकी वैल्यू होगी दो लाख करोड़ रुपए। मतलब कि दो लाख करोड़ रुपए के अलग अलग बैंकों से ये स्ट्रेस एसेट्स खरीदने वाला है। तो ये जो एनएआरसीएल है इसको पांच साल के अंदर दो लाख करोड़ रुपए का टारगेट दिया गया है, राइट। जैसा कि मैंने बताया कि सरकार जो है यहां पे तीस हजार छह सौ करोड़ रुपए की सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रही है कि इन केस अगर आपकी रिकवरी ठीक से नहीं हो पाती तो हम इतने रुपए की भरपाई करने को तैयार हैं। जब भी एनएआरसीएल कोई भी लोन एक्वायर करेगा तो पंद्रह परसेंट तो इंस्टेंटली कैश देना पड़ेगा और बचा हुआ पचासी परसेंट जो है वो आपको पर्ची पे लिख के देना पड़ेगा सिक्योरिटी रिसिप्ट के फॉर्म में कि हाँ हम ये बचा हुआ पैसा आपको देने वाले हैं रिकवरी के बाद। इन केस रिकवरी नहीं हो पाती तो सरकार के खाते में से हम आपको ये पैसा निकाल के दे देंगे। इसके साथ साथ एनएआरसीएल जो है ये कंपनीज एक्ट के अंदर सेटअप करा गया है, ये कंपनीज एक्ट के अंदर सेटअप किया गया है and this will be classified as asset reconstruction company under the RBI. मतलब कि आरबीआई इस बॉडी को एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का लाइसेंस देने वाली है। बेसिकली ये एक तरीके की क्लासिफिकेशन होती है, अलग अलग टाइप की जमीन, अलग अलग टाइप की कंपनियां, अलग अलग टाइप की सिक्योरिटीज होती हैं। तो ये भी एक तरीके की uh, जो है क्लासिफिकेशन है जहां पे एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का लाइसेंस दिया जाएगा एनएआरसीएल को। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहां पे पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो हैं उनकी मेजॉरिटी ओनरशिप है, प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर बैंक्स मिलके एनएआरसीएल को काफी सारा पैसा देने वाले हैं जिससे कि वो पंद्रह परसेंट कैश दे पाए, राइट। अब यहां पे आपको एक बात समझनी है कि इस स्टेप का सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा, ध्यान से देखेंगे। देखिए यह है आपका State Bank of India. Banking में एक कॉन्सेप्ट होता है, वो कॉन्सेप्ट ये है कि अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास लेट अस सौ रुपए का एनपीए है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पास सपोज करिए सौ रुपए का एनपीए अगर, ठीक है, for every NPA that they have, they have to create provisions. Sir ये प्रोविजंस का क्या मतलब होता है? प्रोविजन का मतलब कुछ नहीं होता, ऐसा मानो एक गुल्लक है, बैंक ने देखा कि मेरा नुकसान बढ़ रहा है तो वो गुल्लक में सेफ साइड के लिए पैसा डालता रहेगा। अब आप एक बात बताओ, जैसे जैसे ये एनपीए बढ़ता रहेगा गुल्लक में पैसा बढ़ता रहेगा, और ये जो प्रोविजंस में पैसा है, ये जो गुल्लक में पैसा है, ये जो प्रोविजंस में पैसा है, ये यूज नहीं कर सकते, ये यूज नहीं कर सकते, ये आइडल पैसा है, ये खाली पड़ा हुआ पैसा है।
सीधा सा गणित यह बनता है कि जैसे जैसे एनपीए इंक्रीज होते रहेंगे वैसे वैसे प्रोविजंस भी इंक्रीज होते रहेंगे। कहने का मतलब है जैसे जैसे बैंक का नुकसान इधर बढ़ता रहेगा वैसे वैसे बैंक की गुल्लक में पैसा बढ़ता रहेगा और ये गुल्लक तोड़ के पैसा निकाल नहीं सकते। ये तो है नहीं आपका बर्थडे आता था आप गुल्लक तोड़ के पैसा निकाल लेते थे, दोस्तों को मैकडोनल्ड में सॉफ्टी खिलाऊंगा। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ऐसा थोड़ी ना कर सकता है। कहने का मतलब है जैसे जैसे इसका एनपीए बढ़ेगा वैसे वैसे इसे अपनी गुल्लक में पैसा डालना पड़ेगा, प्रोविजन में पैसा डालना पड़ेगा, राइट। और ये आगे लोन में दे नहीं सकते, मतलब कि बैंक का इधर नुकसान है। जो पैसा लोन में दिया जा सकता था वो पैसा आज की तारीख में गुल्लक में पड़ा हुआ आइडल एकदम खाली एकदम, बैंक उसे यूज ही नहीं कर पा रहा। अब क्या होगा, ये जो NARCL है जो मैंने आपको बताया बैंक का एनपीए खरीद लेगी, एक बार इसने बैंक का एनपीए खरीद लिया तो मतलब कि बैंक की बैलेंस शीट के ऊपर कोई भी एनपीए अब नहीं है। कहने का मतलब है कि ये जो NARCL है एक बार इसने बैंक का एनपीए अगर खरीद लिया, बैंक का लोन खरीद लिया, तो फिर बैंक की बैलेंस शीट पे तो ऑब्वियसली कोई लोन नहीं दिखाया जाएगा, कोई एनपीए नहीं दिखाया जाएगा, क्योंकि वो तो बिक चुका है NARCL को। उस केस में क्या होगा कि बैंक के NPAs रिड्यूस होने लगेंगे, बैंक के जो NPAs हैं वो रिड्यूस होने लगेंगे। मतलब कि बैंक ने अपने NPAs बेच दिए NARCL को, बैंक की बैलेंस शीट क्लियर हो गई। अगर बैंक के एनपीए कम हो गए तो इनके प्रोविजंस भी कम होने लगेंगे, गुल्लक में पैसा कम डालना पड़ेगा। अब क्योंकि गुल्लक में पैसा कम डालना पड़ेगा तो बैंक ज्यादा से ज्यादा आगे इकोनॉमी में टाटा अंबानी बिरला अडानी को लोन में पैसा दे सकते हैं, इकोनॉमी एक्सपैंड करेगी, नौकरियां बढ़ेंगी, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। कहने का मतलब है कि अगर बैंक्स अपने अपने stress assets NPAs NARCL को अगर बेचने लगते हैं तो ये बहुत अच्छी बात होगी बैंक्स के लिए, क्योंकि अब इनको प्रोविजंस कम बनाने पड़ेंगे, इनको प्रोविजंस कम करने पड़ेंगे, गुल्लक में पैसा कम डालना पड़ेगा, आइडल पैसा कम रखना पड़ेगा। मतलब कि बैंक्स के पास ज्यादा पैसा होगा लोन में देने के लिए टाटा अंबानी बिरला अडानी को, जिससे कि इकोनॉमी में कैपिटल एक्सपेंडिचर बढ़ेगा, इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी, ग्रोथ बढ़ेगी। तो बैंक्स का इस स्टेप से काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। इसके अलावा आपको एक बात और समझनी है कि आप में से कुछ लोगों को लग रहा होगा कि सर ये सरकार ने जो 30,600 करोड़ रुपीस की सिक्योरिटी दी है, सरकार ने ये जो 30,600 करोड़ रुपीस की सिक्योरिटी दी है, इससे सरकार का फिस्कल डेफिसिट इमीडिएटली इंक्रीज हो जाएगा। देखिए सरकार का इससे फिस्कल डेफिसिट इमीडिएटली इंक्रीज नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये जो 30,600 करोड़ रुपीस हैं ये सरकार की कंटिंजेंट लाइबिलिटी है। सर कंटिंजेंट लाइबिलिटी का क्या मतलब होता है? कंटिंजेंट लाइबिलिटी का मतलब ये होता है कि सरकार को ये 30,600 करोड़ रुपीस आज के आज नहीं देने, ये सरकार को अगले पांच साल में देने हैं। कहने का मतलब है कि अगर I R, I D R C L ठीक से रिकवरी नहीं कर पाता और बैंक्स जो है, ये जो एनएआरसीएल है, बैंक्स को 85 रुपीस पूरा नहीं कर पाता वादा, तभी फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये 30,600 करोड़ रुपीस देने पड़ेंगे। मतलब कि अभी ये श्योर नहीं है कि सरकार को ये पैसा देना भी पड़ेगा या नहीं, क्योंकि अगर आईडीआरसीएल अच्छे से रिकवरी करता रहा तो फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये पैसा देना ही नहीं पड़ेगा। अगर आईडीआरसीएल बहुत अच्छी रिकवरी करता रहा तो फाइनेंस मिनिस्ट्री को ये पैसा देने की जरूरत ही नहीं है। यहां पे आपको यह समझना है कि कंटिंजेंट लाइबिलिटी का मतलब यह होता है कि सरकार ने 30,600 करोड़ रुपीस देने का वादा करा है, पैसे अभी दिए नहीं हैं, सरकार की जेब से पैसा निकला नहीं है, सरकार के खाते में यह पैसा लिखा नहीं गया है। सरकार के खाते में तब लिखा जाएगा जब आईडीआरसीएल रिकवरी नहीं कर पाएगा। मतलब कि आने वाले ईयर्स में इस साल सरकार इसमें से कुछ भी अपने खातों में नहीं लिखने वाली, क्योंकि अभी तो ये बैंक शुरू होगा। सरकार ने अभी बस ये बोला है कि कल को अगर एनएआरसीएल अपना वादा पूरा नहीं कर पाता तो हम इतना पैसा दे देंगे वादा पूरा करने के लिए। बात की बात है, तब की तब देखेंगे, ऐसा सरकार ने बोला। मतलब आज की तारीख में सरकार की जेब से एक रुपया भी नहीं निकलेगा। मतलब कि इस साल, इस फाइनेंशियल ईयर में आपको ये नंबर फिस्कल डेफिसिट में नहीं दिखेगा। प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है ये, राइट। तो हमने आईडीआरसीएल और एनएआरसीएल का रोल देख लिया। यहां पे एक रिस्क है। रिस्क ये है कि अगर मान लो आईडीआरसीएल और ये जो पूरा Bad Bank का कॉन्सेप्ट है फेल हो गया, अगर ये पूरा का पूरा Bad Bank का कॉन्सेप्ट फेल हो गया, सरकार ने पूरी की पूरी गारंटी यूज भी कर ली, वादा भी पूरा कर लिया, उसके बाद भी एनपीए अगर बढ़ते जा रहे हैं, तो उसके बाद हमारे पास कोई सोल्यूशन बचेगा नहीं बैड लोन्स को टैकल करने का। ये हमारा आखिरी कदम है सरकार का बैड लोन्स को टैकल करने का। इसके अलावा जितने भी दुनिया में रेजोल्यूशंस पॉसिबल हैं, जितने भी कदम पॉसिबल हैं, वो हम सब कुछ कर चुके हैं। ये आखिरी स्टेप है जो सरकार उठा सकती है बैड लोन्स को टैकल करने के लिए। अगर यहां पे Bad Bank फेल हो जाता है तो सरकार का तीस हजार करोड़ रुपए ये एकदम वेस्ट हो जाएगा। मतलब कि आपके और मेरे जैसे टैक्स पेयर का ये जो पैसा है तीस हजार करोड़ रुपए, ये पूरा वेस्ट चला जाएगा। क्यों? क्योंकि कुछ लोगों ने बैंक का लोन नहीं लौटाया, सरकार ने कोशिश करी रिकवरी की, और उसमें सरकार ने हमारे टैक्स के पैसे से यहां पे गारंटी देने की कोशिश करी। अगर वो कभी आगे जाके फेल हो रहा था Bad Bank, तो ये तीस हजार करोड़ रुपए भी पूरे तरीके से वेस्ट जाएगा, टैक्स पेयर का पैसा। तो ये काफी बड़ा यहां पे रिस्क है। इसके अलावा अगर ये Bad Bank का कॉन्सेप्ट फेल हो रहा था तो बैंकिंग स्टेबिलिटी के ऊपर भी काफी बड़ा क्वेश्चन मार्क उठता है। तो I hope ये पूरा एस्पेक्ट आपको क्लियर है। अनअकैडमी में सब्सक्राइब करने के लिए use the referral code Mudit Gupta ten percent discount के लिए। पंद्रह सितंबर से नए बैचेस शुरू हुए थे, अब बाईस सितंबर से नए बैचेस शुरू होने वाले English हिंदी Bilingual में एक साल दो साल के बैचेस। हर संडे सुबह ग्यारह बजे कॉम्बैट होता है हमारा गेमिफाइड वर्जन, एक घंटे का क्विज है जिसमें 56 क्वेश्चंस होते हैं। अनअकैडमी के Top Educators वो क्वेश्चन सेट कर रहे हैं। साथ के साथ हमारे नोट्स हिंदी English लैंग्वेज में अवेलेबल हैं। और सत्रह सितंबर लास्ट डेट है ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के लिए, उसके बाद प्राइस हाइक होने वाला है। Let's track it.